मुरादबाद के थाना कडगर छेत्र के पिर्जादा एलाके से बेहद ही हैरान करने वाला मामला सामने आया है महिला का कैना है कि ताना कडगर छेत्र के पिर्जादा म महिला की शादी के बाद से ही महिला की तीन बेटियां हैं महिला ने बताया कि उसने बेटे को जन्म ना देने पर उसके पती ने उसे घर से बाहर निकाल दिया और उसके साथ बेहद मार पीट भी की महिला ने बताया जब इस चीज के शिकायत उसने थाना कटगर पुलिस से की तो थाना कडगर पुलिस ने शकायत का कोई भी संग्यान नहीं लिया महिला का एक कहना है कि थाना कडगर के चक्कर काटते काटते उसके चपल घिस चुकी है मंगर थाना कडगर पुलिस कोई भी कारवाही करने को तयार नहीं महिला का ये कहना है कि बैस्वर यही चाहती है कि उसका पती उसे घर पर बुला ली जहां एक तरफ महिलाओं को सुरक्षा देने की बात कही जाती है तो वहीं योग्या अधितनाथ के आदेशों की धज्या उड़ाते हुए थाना करगर पुलिस नजरा रही है महिला का आरोप है कि थाना करगर पुलिस उसके पती के खिलाफ कोई कारवाही नहीं कर रही महिला ने बेहत संगीन आरोप लगाते हुए कहा कि उसके पती ने उसे घर से बाहर निकाल दिया जब भी मैं थाना कड़कर पुलिस के पास शकायत करने जाती हूँ तो थाना कड़कर पुलिस उसे टाल देती है अब देखने वाली बात यह होगी कि पुलिस इसमें क्या कारिवाही करती है मारे क्राइम रिपोर्टर खालिद खान की खास रिपोर्ट कि मैं थाने जा जाकर बहुत ज़्यादा परेशान हुई हूं मेरी चपल गिस गई है मैं बहुत ही परेशान हूं मेरा फुसूर इतना है कि मेरी तीन लड़किया है अगर तीन लड़किया है क्या मामला है पूरे मामला बताइए जी मैं अपने सुस्राल में रहती थी वहां मे मैं अपने घर वाद पस जारा चाहती हूं मैं पुजूरी दोओके मेरी सीट बेटी है बस अब आपका कहने का मतला है कि आप तीन बेटीया थी इस साथ निकाल दिया भी बेटा नहीं है आपका नहीं मेरे बेटा रही है तो परवाले की मर्जी है, बेट और बेटी का दे रहा है तो अल्ला का आत्म है, लेकिन मेरे तीन बेटिया है यह कजूर है बस मुझे घर से निकाल दिया है, मार पीट करके मेरे साथ, धक्का देकर, कहा की सुष्राले है आपकी? मेरे सुष्रालिया है, गुलाबाली मजडित, उसी मोले में जावे, मेका है मेरे सुष्राले, थाना कटगर, थाना कटगर परता है, अच्छा कुछ अधिकालियों के पास आप पहुची? जी मैं गईती लेकिन कुछ सुनवाय नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ मेरे लिए, में अपने सुष्राल जाना चाहती हूँ, बस में बहुत जादे परेश, मैं चाहती हूँ, कि मैं अपने सुष्राल जाना चाहती हूँ, मैं आप से और्पल नहीं कहना चाहती हूँ, मैं आप से और्पल नहीं कहना चाहती हूँ, मैं आप से और्पल नहीं कहना चाहती